Hello everyone, I am Dharmendra, trainer of AiHouse India. आज हम AiHouse Software में style replacement in kitchen cabinet के बारे में जानेंगे। तो अब हम चलते हैं सीधे AiHouse के इंटरफेस में, जिसमें हम एक किचन को डिज़ाइंस किए हुए हैं। तो ये हमने एक किचन की डिज़ाइंस को किया हुआ है और इसी में हम सभी टूल्स को एक एक करके हम फॉलो करेंगे। तो जैसा कि आप ये देख रहे हैं किचन, तो यहाँ पे जो डोर पैनल्स है और ये कैबिनेट्स हैं और ये ड्रॉवर हैं, इन सभी को हम चेंज करके उस ऑप्शन से देखेंगे रिप्लेसमेंट से। तो हम आते हैं अब किचन कस्टमाइज़ में, और जैसा कि आप देख रहे हैं ग्लोबल मॉडिफिकेशन में इसमें थर्ड ऑप्शन जो है स्टाइल रिप्लेसमेंट का है। इसे हम क्लिक करेंगे तो हमें स्टाइल रिप्लेसमेंट का एक प्रॉपर्टी पूरा ओपन हो जाएगा, जिसमें हमें डोर पैनल्स, ड्रॉवर, एज और काउंटर टॉप सभी को हम एक एक करके फुल डिटेलिंग के साथ हम चेंज कर सकते हैं। जैसा कि आप राइट क्लिक करके चेंज करते थे मटेरियल्स को या ड्रावर को, तो वो सभी सेटिंग्स आपको स्टाइल रिप्लेसमेंट से मिल जाती हैं। ये, ये जो है इस मटेरियल्स हम कैबिनेट्स के जो है इंटीरियर को हम, अ, मटेरियल चेंज कर सकते हैं कैबिनेट्स के। जैसे कि हम ओ, ओ प्रेस करके हम ड्रॉवर को भी ओपन करते हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे इसके जो अंदर के मटेरियल्स हैं अभी कोई कलर इसमें नहीं है फिल किया हुआ। अभी हम इसमें कुछ चेंज करके कलर्स को दिखाएंगे स्टाइल्स रिप्लेसमेंट से। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं मटेरियल्स पे कैबिनेट्स के। यहाँ से हम कोई भी एक मटेरियल को ले सकते हैं। हम जैसे सॉलिड वुड मटेरियल ले सकते हैं, या कुछ अगर और वुड के देने हैं तो उसमें से दे सकते हैं, या हम फ़िल्टर से कुछ कलर्स को लेना चाहते हैं या कुछ वुड्स के टेक्सचर लेना चाहते हैं तो हम ले सकते हैं। तो हम किसी एक को हम यहाँ से क्लिक कर लेते हैं। फ़िल्टर के हेल्प से हम ग्रे कलर को, उससे रिलेटेड जो भी होंगे सॉलिड वुड में वो सभी मटेरियल्स आ जाएंगे स्क्रीन पे। तो यहाँ से आप किसी एक को क्लिक करके यहाँ से हम चूज़ कर देंगे और वो सभी पे अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ से हम चूज़ कर दिए और जब ये देख सकते हैं तो जहाँ भी कैरकेस का मटेरियल है कैबिनेट के तो सभी ऑटोफिल हो गए हैं। अब इसके बाद इसके जस्ट नीचे जो ऑप्शंस आपको मिल रहा है ये डोर पैनल का है, वो भी अभी हम देखेंगे। अभी हम एक एक करके देख लेते हैं कि सभी में मटेरियल्स फिल हुए हैं कि नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं वो प्रेस करने पे सभी स्विम हो रहे हैं और सभी में मटेरियल्स फिल हो चुका है। अब फिर से हम स्टाइल रिप्लेसमेंट में आते हैं और हम यहाँ से डोर स्टाइल में आते हैं। तो जैसा कि अभी हम ऑप्शन में हैं डोर पैनल में, तो जहाँ भी हमारे डोर पैनल्स क्रिएट हुए हैं वहाँ के सभी फंक्शन चेंज हो जाएंगे और जो ड्रावर होगा वो नहीं चेंज होगा। तो अभी हम इसे करके देखते हैं डोर पैनल्स के। इसमें से हम बहुत सारे फोल्डर्स में अलग-अलग पैनल्स दिए हुए हैं जो मटेरियल लाइब्रेरी में है। तो यहाँ से हम प्लास्टिक डोर पैनल्स का एक पैनल्स को हम क्रिएट करते हैं, यहाँ से चूज़ करके अप्लाई करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे जहाँ भी सभी डोर पैनल्स क्रिएट थे सभी चेंज हो गए हैं और ड्रॉवर नहीं चेंज हुए हैं। तो इसे आप सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके डोर पैनल स्टाइल में आ करके पैनल टाइप में आके यहाँ से आप चाहें तो सेलेक्ट करके चेंज कर सकते हैं। और बाकी उसके जस्ट नीचे एक ऑप्शन है स्टाइल रिप्लेसमेंट में, वो भी मैं दिखाऊंगा कि वहाँ से कैसे ड्रॉवर को चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ से सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके डायरेक्ट चेंज कर सकते हैं, अ, सेम मटेरियल्स को। और अभी अब इसके बाद स्टाइल रिप्लेसमेंट में हम आते हैं। तो यहाँ से डोर के हम मटेरियल्स को चेंज कर सकते हैं, उसके कोर डोर को हम चेंज करेंगे और जस्ट नीचे जो ड्रावर है ड्रावर के भी ऑप्शन को भी हम जानेंगे। तो अभी हम डोर पैनल्स के सभी मटेरियल्स के लिए जान लेते हैं। तो यहाँ से हम इसके कलर्स को हम यहाँ से फिल कर लेंगे, जो भी बीच कलर हम लेते हैं तो बेज में हम वाइट लेते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे तो जो इसके डोर मटेरियल्स के एज होंगे साइड साइड्स के, वो मटेरियल फिल हो जाएंगे। और ये डोर कोर जो स्टाइल है तो इसके साइड के जो होंगे कोर्स वो उसके, अ, स्टाइल्स चेंज होंगे, वो भी अभी हम दिखाएंगे। इसे हम सेलेक्ट करते हैं कलर्स। अब हम डोर कोर स्टाइल पे आएंगे तो इसके जो पैनल्स के फ्रेम होंगे वो सभी चेंज हो जाएंगे, स्टाइल्स होंगे चेंज। यहाँ पे हम रिप्लेस पे आते हैं। इसी तरह हर एक का अलग-अलग कैटेगराइज में आपको मटेरियल्स और स्टाइल्स सभी मिल जाएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये भी पूरे वाइट में चेंज हो गया है और ड्रावर नहीं चेंज हुआ। तो इसके जस्ट नीचे आपको एक हैंडल स्टाइल का भी है, हैंडल स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। और या तो इसे सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके यहाँ से हम इसके जो है ड्रॉवर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से डोर कोर स्टाइल से यहाँ से प्लास्टिक लेते हैं और सेम जो हमने पैनल्स क्रिएट किया है इसे चूज़ कर देंगे और एक एक करके सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से सिलेक्ट कर लिए और फिर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद हम इसके कोर स्टाइल में आएंगे, डोर कोर स्टाइल में। यहाँ से आएंगे door panel, panel type, door core style में, और यहाँ से हम जो प्लास्टिक के डोर पैनल्स को ले लेंगे। यहाँ से भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं।
जैसा कि आप देख रहे हैं सभी चेंज हो गए हैं। और फिर से हम आ गए हैं यहाँ से हैंडल्स को आप चेंज कर सकते हैं। अब हमारा ये है ड्रॉवर का। अब हम जैसे कि ड्रॉवर्स के कोई हम स्टाइल्स को चेंज करेंगे तो अदर नहीं चेंज होंगे, जैसा कि आप देख रहे होंगे। ये सिर्फ ड्रॉवर्स के ऑप्शंस हैं, इसमें मटेरियल्स, डोर कोर स्टाइल और हैंडल सभी आपको मिलेंगे। तो अब इसके नीचे हम इसके लिए देखते हैं जो इसके एज को लेकर के, एज को भी हम देखेंगे। पहले हम ड्रॉवर्स के जो कुछ मटेरियल्स हैं इसके लिए देख लेंगे और डोर कोर स्टाइल यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं, जैसे कि ड्रॉवर का ये ऑप्शन है, आप देख रहे होंगे ये डोर पैनल्स के अलग है ऑप्शंस हैं। इसी तरह हर एक अलग-अलग के सबके प्रॉपर्टी है टोटल। और फिर इसके बाद हम आते हैं यहाँ पे इसके जस्ट नीचे एक हैंडल के लिए है। इसे ड्रॉवर में अगर हैंडल ऐड होता तो यहाँ पे हैंडल की स्टाइल को चेंज कर सकते हैं हम। और इसकी ये एज मटेरियल है, तो जैसे हम इसके एज पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पे इसके अलग-अलग जगह पे एज हैं सभी कलर चेंज हो जाएंगे। इसे सभी ब्लैक में चेंज हो गई हैं एज को साइड साइड में, जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब इसके बाद ये है काउंटर टॉप के लिए, जस्ट उसके नीचे है, अभी उसके लिए भी हम देखते हैं। तो हम थोड़ा सा इसको ड्रैग कर लेते हैं ऊपर की तरफ। अब हम आ गए काउंटर टॉप पे, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे काउंटर टॉप पे, ये सभी ऑटोमेटिक जैसे कलर इसके हैं सभी चेंज हो जाएंगे। यहाँ से हम रिप्लेस में आएंगे, कोई भी हम स्टोन का एक कलर लेकर के यहाँ से चूज़ करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं सभी चेंज हो चुके हैं। और ऑल स्पेस में जैसे कि है, ऑल स्पेस में थोड़ा और ऐड हो जाता है लाइन को लेकर के, जैसे कॉर्निश और स्क्रीटिंग को। और जो स्पेस में है, स्पेस में ये दो ऑप्शन नहीं आते हैं। तो यहाँ से आप ऑल स्पेस में आ करके यहाँ पे सबसे लास्ट ऑप्शन है हमारा है कॉर्निश और स्क्रीटिंग को यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। हमने स्क्रीटिंग को चेंज करके दिखाते हैं। हम इसे सॉलिड वुड में लेके, जैसा कि आप देख रहे होंगे ये पूरी तरह से चेंज हो चुका है। तो इसी तरह आप भी एक प्रयास कर सकते हैं स्टाइल रिप्लेसमेंट टूल्स को। Thank you for watching.